हेलो अबरीवन तो आज की इस वीडियो में हम बुद्ध चरित्र का अध्याय टू अभी निस्क्रमन पढ़ेंगे तो आप इसे बहुत ही ध्यान से सुनेंगे जो अच्छे से समस सकें तो शुरू करते हैं तो सबसे पहले है ग्रह ट्याग साक्त पुत्र सिधार्थ को विविद प्रकार के आमोद प्रमोद तथा भोग विलासों द्वारा लुभाने का प्रयात्न किया गया था परंतु उसे उनमें न सांती मिली ना सुख जैसे कोई सेंग विशाथ बान के लग जाने पर बहुत बेचैन हो जाता है वैसे ही राजकुमार बेचैन हो गया था इसलिए उसके मन में सांती प्राप्ती के लिए वन की ओर जाने की इक्षा हुई उसने अपने कुछ घनिष्ट मित्रों को साथ लिया और वन जाने के लिए महराज से आज्या मांगी आज्या प्राप्त कर राजकुमार सिधार्ट अपने मित्रों के साथ राजभवन से निकला सुन्दर घोडों पर सवार होकर वह सुदूर वन प्रांतर की ओर चल पड़ा रास्ते में उसने जुते हुए खेतों को देखा खेतों में हल से उकडी हुई गास तथा अन्य खर्पतवार देखे हलकी जुताई से मरे हुए कीडे मकोणों को देखकर राजकुमार का हरद्य द्रवित हो गया उसका मन सोक से भर गया वह विहवल होकर घोडे की पीट से उतर गया और धर्ती पर इधर उधर गूमने लगा राजकुमार का मन जन्म और म्रत्यू के विशे में सोस्ते सोस्ते बहुत ही व्याकुल हो गया मन को एकाग्र करने की इच्छा से राजकुमार ने अपने मित्रों को वहीं रोक दिया और स्वैम सामने जामुन के पेड के नीचे बैठ कर ध्यान करने लगा थोड़ी देर ध्यान करने से वह कुछ इस्थिर हुआ वहराग देश से मुक्त होकर तर्क संगत विचारों में दूब गया धीरे धीरे उसने मानसिक समाधी प्राप्त की और उसे सांती और सुख का अनुभव हुआ धीरे धीरे सिधार्थ के मन में सांसारिक जीवन की गती इसपश्ट होने लगी उसे लगा लोग अज्यानवस ही जरा, व्याधी और मृत्यों की उपेच्शा कर रहे हैं वह सोचने लगा क्या मैं इन्ही की तरह इनकी उपेच्शा करूं नहीं मेरे लिए यह उचित नहीं होगा इस प्रकार के विचारों से उसका एहंकार समाप्थ हो गया अब वह हर्स, संताप और संदेह से मुक्त था इस समय वह न निद्रा में था न तंद्रा में अब उसके मन में किसी के लिए न राग था और न द्वेस इस मानसिक समाधी से सिद्धार्थ की बुद्धी जब निर्मल हो गई तो उसे भिक्षू वेस में एक पुरुष दिखाई दिया वह और किसी को नहीं दिखाई पड़ रहा था सिद्धार्थ ने उस पुरुष से पूछा कि आप कौन हैं तो उसने बताया मैं जन्मर्वत्यू से डरा हुआ एक सन्यासी हूँ मैं मोक्ष की खोज में हूँ अपने पराय के प्रती समान भाव रखते हुए अब मैं राग द्वेश से मुक्थ हो गया हूँ अतहा अब विचरन ही करता रहता हूँ कभी किसी वन प्रांतर में रहता हूँ सभी आसाओं से मुक्थ संग्रह सीलता से मुक्थ अनायास जो कुछ मिल जाए उसे ही खाकर मैं मोक्ष की खोज में घूमता रहता हूँ कभी किसी पेड के नीचे कभी किसी निर्जन देवाल्य में कभी किसी परवत पर यह कहकर वैसन्यासी राजकुमार के देखते देखते अंतरध्यान हो गया उस सन्यासी के अद्रशे हो जाने के बाद राजकुमार सिधार्थ को बहुत ही प्रसन्यता हुई उसे विसमे भी हुआ उसे धर्म का ग्यान प्राप्त हो गया था इसलिए उसने अब अपने मन में घर त्यागने का संकल्प कर लिया जितेंद्रिय राजकुमार ने वहीं से वन जाने का प्रयत नहीं किया वरन वह प्रसंदता पूर्वक अपने मित्रों को साथ लेकर नगर की ओर चल पड़ा राजकुमार जब अपने राजधवन की ओर जा रहा था तो राजमार्ग में किसी राजकन्या ने उसे देखा और हाथ जोड़ कर कहा हे विसाल नयन आप जिस इस्त्री के पती है वे निश्चित ही नीवरत्र है सुखी है राजकुमार को इस नीवरत्र सब्ड के सर्वन मात्र से परमसान्ती का अनुभव हुआ और वे निर्वान के विसे में सोचने लगा राजकुमार इसी भाव के साथ सीधा राजसभा में पहुँचा जहां मंत्रियों के बीच राजा वैसे ही सुसोबित हो रहे थे जैसे देवताओं की सभा में इंद्र राजकुमार ने हाथ जोड़ कर पहले राजा को प्रणाम किया और फिर सविन्य निवेदन किया हे नरदेव अब मैं मोक्ष प्राक्ति के लिए सन्यास लेना चाहता हूँ आप करपा कर मुझे आग्या प्रण करें क्योंकि यह निश्चित है कि एक न एक दिन मेरा और आपका वियोग होगा अतहे अभी जाने की आग्या प्रण कर मुझे उपकरत करें राजकुमार के वचनों को सुनकर राजा उसी तरह काप गए जिस तरह कोई व्रक्च हाती की रगण से काप जाता है उनका गला भर आया उन्होंने कुमार का हाथ पकड़ कर कहा हे तात इस तरह के विचारों को तुम त्याग दो अभी सन्यास लेने का समय तो मेरा है तुम तो पुरुसार्थ करो राज लक्ष्मी का भोग करो ग्रहस्त धर्म का पालन करो और युवा वस्था में सुक भोगने के बाद तुम तपोवन में प्रवेश करना यह तुम्हारे स लेक सन्यास घ्रहन करने का समय नहीं है, राजा ने तरह तरह के तरक को समझाया, परंतु राजक्मार ने उनके सभी तरकों को निरस्त कर दिया, अंत में अपर मेरी चार बातों को पूरा कर दें kırं, तो में आपको वचन देता हूं कि मैं तपोवन नहीं जाओंगा, वे चा की इन असंभव बातों को सुनकर महाराज सुद्धोदन चकित हो गए उन्होंने उसे बहुत समझाया और कहा हे पुत्र ऐसी उटपटांग बाते मत करो मेरा हरद्य फटा जा रहा है देखो तरक हीन बाते करने वाला व्यक्ति सदा उपहस का पात्र होता है अते तुम इस गई हो उससे निकल जाना ही स्रेस कर है जब मेरा आपका वियोग निश्चित है तो धर्म पालन के लिए उस वियोग को मैं अभी क्यों न चुन लूँ नहीं तुम रत्यू तो अलग करेगी ही राजकुमार की इस प्रकार की निश्च भरी बातें सुनकर मंत्रियों ने भी बहुत समझाया राजा ने आखों में आशु भर कर उसे रोकना चाहा परंतू उसने किसी की एक भी बात न मानी और अपना निर्ने सुना कर अपने महल की ओर चल दिया जैसे ही राजकुमार अपने महल में पहुँचा उसे सुन्दर इस्त्रियों ने घेर लिया उस तेजस् लेक कर वे मोहित हो गएं पर राजकुमार पर उनका कोई प्रभाव नहीं पड़ा वे अपने कक्ष में गया और सोने के आशन पर बैठ गया अब भी वे परमार्थ सुक्की प्राप्ति के लिए घर से निकल जाने के विचारों में डूबा हुआ था विचार करते करते दावला हो गया वहे निसंख भाव से उठा और जट से अपने कक्ष से बाहर आ गया वहां राजकुमार ने सोते हुए अस्व रक्षक छंदक को जगाया और कहा हे छंदक तुम सीग्र कंथक गोड़े को ले आओ मैं अभी अम्रित प्राप्ति के लिए जाना चाहता हूं आ लगता है मेरे जाने का समय आ गया है अस्व रक्षक छंदक राजा की इक्षा तो जानता था लेकिन उसने चुपचा राजकुमार की आग्या का पालन किया वैसीग्र ही अस्व साला में गया और वहां से वेगवान अस्व कंतक को ले आया राजकुमार ने घोडे के सरीर पर हाथ फेरा और कहा हे तुरंग स्रेष्ट तुम पर सवार होकर हमारे राजा ने अनेक सत्रों को जीता है अब तुम ऐसा करो जिससे मुझे अमरित पद की प्राक्ती हो इसका लाग तुम्हें भी होगा तुम्हें पुर्ण्य मिलेगा इस इस प्रकार उस स्वेत अस्व को समझा कर राजकुमार उस पर सवार हो गया ऐसा लगता था जैसे कि सरदकालीन मेग पर सूर्च सवार हो गया हो वह घोड़ा इस तरह चलने लगा जिस से किसी प्रकार की आवाज नहों कोई परीजन जागे नहीं बिना हिन हिनाय वह सीग्र राजभवन के द्वार पर आ गया, राजमहल के द्वार अपने आप खुल गए, सभी प्रहरी सो गए और राजकुमार अपने दरड संकल्प के साथ अपने हितेसी पिता, प्रिय, पुत्र, अनुरत, ग्रह लक्ष्मी और अन्य प्रियजनों को त्य कर नगर से बाहर निकल गया राजकुमार सिद्धार्त ने एक बार नगर की ओर मुड कर देखा और घोशना की जन्म और ब्रत्यू के पार देखे बिना मैं अब इस कपिल वस्तु नगर में प्रवेस नहीं करूंगा सूर्य के घोडों के समान यह घोडा भी किसी देव्य प्र कर नगर से कई योजन दूर निकल आया था छंदक की वापसी थोड़े समय बाद सामने भागर वरिशी का आश्रम दिखाई दिया आश्रम के पास निश्चिंत भाव से अभी एनेक हीरन सोय हुए थे व्रक्षों पर पक्षी सांत बैठे थे आश्रम की यह सोभा देखकर र तपश्या को सम्मान देने के लिए वह विनम्र भाव से घोड़े की पीट से उतर गया घोड़े से उतर कर राजकुमार ने पहले अपने घोड़े को सहलाया उसे पुछकारा और कहा हे वत्स तुमने मुझे पार उतार दिया है फिर इस निक्द दस्टी से छंदक को निहार आते हुए कहा हे सोमे गरुड के समान दृतकती से चलने वाले इस घोड़े के साथ साथ दोड़कर तुमने जो मुझ में भक्ती दिखाई है उसने मेरा मन जीत लिया है मैं तुमसे पूरी तरह संतुष्ट हूँ क्योंकि तुम्हारे मन में इसके लिए किसी फल की कामना नह मिल गया है इतना कहकर राजकुमार ने प्रत्युपकार के रूप में अपने सारे आभूसन उतार कर छंदक को दे दिये उन्होंने दीपक के समान चमकने वाली एक मनी अपने मुकुट से निकाल कर उसे दी और कहा हे छंदक राजा को यह मनी दे कर मेरी ओर से बारंबार नम से या क्रोज से तपोवन नहीं आया हूँ मैं जरा और मरण के नास का मार्ग खोजने के लिए यहां आया हूँ सोक त्याक के लिए निकलने वाले व्यक्ति के लिए किसी को सोक नहीं करना चाहिए मैं अपने पूर्वजों की परंपरा का ही अनुसरन कर रहा हूँ अतहर आप मेरे लिए सोक ना करें मरत्य रूपी सत्रू के रहते हुए जीवन का क्या भरोसा इसलिए युवा वस्था में ही मैंने कल्यान का मार्ग चुन लिया है राजकुमार ने फिर छंदक से कहा हे सौम इसी तरह की और भी बातें करके तुम राजा को समझाना तुम मेरी बुराई भी करना क्योंकि दोस दर्शन के कारण इसने छूट जाता है और इसने समाप्थ होने से सोक समाप्थ हो जाता है राजकुमार की ये बातें सुनकर छंदक बहुत व्याकुल हो गया उसकी आखों से आसु बहने लगे उसने हाथ जोड़ कर भरे गले से कहा हे स्वामी स्वजनों को दुख देने वाले आपके इन विचारों से मेरा मन दलदल में फसे हाती के समान व्यथित हो रहा है आपके इस निर्ने से किसे कष्ट नहीं होगा कहा कोमल सया पर सोने योगिये सरीर और कहां यह कंटका की इन कटोर तपो भूमी नजाने मैं आपको यहां तक कैसे ले आया यदि मैं अपने अधीन होता तो आपके मिश्चय को जान कर मैं इस अस्व को कभी न लाता आप अपने वृ अपने अभोध पुत्र को मट त्यागे यदि आपने अपने स्वजनू और राजे को त्यागने का द्रड रिश्य कर ही लिया है तो भी आप मुझे न त्यागे है आपके चर्णों में ही मेरी घति है जैसे सुमंत राम को वन में छोड गए थे वैसे ही मैं आपको वन में मैं यदि जूट मूट ही आपकी बुराई करूंगा तो भी उस पर कौन विश्वास करेगा इसलिए हे दयालू आप करुणा कर मुझे पर प्रसंद हो और घर लोट चले चंदक के इन बातों को सुनकर कुमार ने बड़े धेरिये और सांती के साथ उसे पुनह समझाया और कहा छंदक इसनेह के कारण चाहे हम स्वेम स्वजनों को न छोड़े फिर भी वे एक न एक दिन मृत्यू के कारण छूट ही जाते हैं जिस माने मुझे कश्ट पूरवक गर्ब में धारन किया वहमा अब कहा है और मैं कहा हूँ जैसे रात को पक्षी एक व्रक्ष पर एकत्र होते हैं और प्राते काल फिर अलग हो जाते हैं उसी तरह सब लोग मिलते हैं और फिर विलग हो जाते हैं इसलिए तुम संताब छोड़ो और नगर लोट जाओ यदि तुम्हारा मन न माने तो फिर तुम मेरे पास चले आना अभी तो तुम कपिल वस्तू लोट जाओ और मेरी प्रतिक्षा कर रहे लोगों को समझाओ तुम उनसे कहना कि मेरे प्रती मोह को त्याग दें मैं जन्म वरत्यू का रहष्य जानकर आवश्य ही कपिल वस्तू लोटूंगा और यदि मुझे लक्षे प्राप्त नहीं हुआ तो मैं जीवित नहीं रहूंगा राजकुमार से धार्थ के वचनों को सुन कर कंथक अस्व की आखों से भी आशू बहने लगे और वह जीब से अपने स्वामी के चर्णों को चापने लगा राजकुमार ने भी उसे सहलाते हुए कहा है कंथक रो मत तुमने आज अच्छा कारे किया है उसका सुफल तुम्हें अवश्य मिलेगा ऐसा कहकर राजकुमार ने छंदक के हाथ से स्वार्ण जडित क्रपाल ले ली उससे अपने केस काटे और मुकुट फैंक दिया राजकुमार ने अपने सारे अलंकारों का त्याग किया और स्वार्णिम वस्त्रों को त्याग कर वन वस्त्र धारन करने की एक शाकी तभी एक सिकारी प्रकट हो गया जो कासाय वस्त्र धारन किये हुए था सिधार्थ ने उस सिकारी से कहा हे सोम्य इस हिंसक धनुस के साथ रिशियों के कासाय वस्त्र आपको सोभा नहीं देते यदि आपको इन वस्त्रों से मोह न हो तो आप मेरे सुभ वस्त्रों को ले ले और अपने ये कासाय वस्त्र मुझे दे दे सिधार्थ की बातें सुनकर सिकारी ने कहा यदि आपको मेरे कासाय वस्त्र अच्छे लगते हैं तो ले लीजिये और मुझे अपने वस्त्र दे दीजिये दोनों ने परस पर वस्त्र बदले इसके बाद सिकारी चला गया यह सब देखकर चंदक आश्चरे चकित रह गया चंदक ने कासाय वस्त्र धारी राजकुमार को विदिवत प्रणाम किया कासाय धारी सिधार्थ ने उसे प्रेम पूर्वक विदा किया और स्वेम अकेला आश्रम की ओर चल पड़ा राज्य से विरक्त अपने स्वामी को इस प्रकार जाते देखकर चंदक फूट फूट कर रोने लगा और भूमी पर गिर पड़ा थोड़ी देर बाद होस आने पर वह फिर उठा और कंथक से लिपट कर रोने लगा धीरे धीरे साहस बटोर कर वह कपिल वस्तु की ओर चलने लगा कभी रोता, कभी बिलखता, कभी गिरता और कभी उठता वह धीरे धीरे कपिल वस्तु की ओर चलता गया तपोवन प्रवेस जाते हुए छंदक को विदा कर जब सिध्धार्ट ने किसी सिध्योगी की तरह आसरम में प्रवेस किया तो उनके सरूप से सारा आसरम अभिभूत हो गया उनके सरीर पर कोई राजचिन नहीं था फिर भी सभी आसरम वाशियों की द्रश्टी उनकी और अनायास ही आकरिष्ट हो गई जो किसान अपनी इस्त्रियों के साथ खेत की और जा रहे थे वे सिध्धार्ट की और देखते रहे गए जो ब्रामन कुमार हातों में समिधा और फ सिध्धार्ट को देखकर आसरम के मोर प्रसंद होकर बोलने लगे चंचलनेत्र वाले म्रग चरना भूल कर उनके सामने आकर खड़े हो गए और गायों के थनों से स्वतह दूर्द चूने लगा आसरम के रिशी मुनियों ने जब दूर से ही सिध्धार्थ को देखा तो चकि हो गए और कहने लगे क्या यह आठमा वसु है या अस्विनी कुमारों में से ही कोई एक है जो स्वर्ग से प्रक्वी पर आ गया है इस तरहे इंद्र के समान सरीर वाले इस कुमार ने सहसा सूर्य के समान अपने प्रकास से सभी के मन को प्रकासित कर दिया आसरम में प्रवे सबी आश्रम वाश्यों का अभिनंदन किया मोख्ष चाहने वाले कुमार ने स्वर्ग चाहने वाले आश्रम वाश्यों के साथ बातचीत की और तपोवन का निरक्षर किया उन्होंने आश्रम की सारी गती विडियों की जानकारी प्राप्त की और तपश्या के विभिन रूप आज में पहली बार आश्रम देख रहा हूं मैं यहां के नियमों से नितान्त अपरीचित उन्होंने बताया कि कुछ तपश्वी पक्षियों की तरह बीन-बीन कर अन्न चुगते हैं, कुछ म्रगों की तरह त्रण चरते हैं, कुछ बांबियों में सापों के साथ रहकर वायू पर ही जीवित रहते हैं, कुछ जटाधारी साधू मंत्रों से अगनी में आहूती देते ह कुछ जल में प्रवेश कर मचलियों के साथ रहते हैं इस तरह विभिन प्रकार के कथोर तप बहुत समय तक करने के बाद स्रेश्ट साधक स्वर्ग प्राप्त करते हैं तथा निक्रिश्ट साधक पुनह धर्ती पर जन्म लेते हैं अंत में तपश्वी ने कहा दुख के मार्ग पर चलने से ही सुख मिल सकता है और सुख ही धर्म का मूल है राजकुमार सिधार्प ने तपश्यों की सारी बातें ध्यान से सुनी परन्तु उन्हें इनकी बातों से संतोष नहीं हुआ उन्होंने मन ही मन कहा विभिन प्रकार की ये तपश्याएं दुख रूप ही हैं और इन तपश्याओं का फल स्वर्ग है किन्तु जब सब कुछ परिवर्टन सील है तब इन आस्रम वाश्यों का परिश्रम भी इस्थाई फल देने वाला नहीं हो सकता उन्हें लगा कि जैसे कुछ लोग इस लोग में सुख पाने के लिए कश्ट भोगते हैं वैसे ही ये लोग स्वर्ग में सुख भोगने के लिए कश्ट भोग रहे हैं यह निंदनिय तो नहीं है परंतु बुद्धिमानों को कुछ ऐसा करना चाहिए कि फिर करने के लिए कुछ ना बचे राजकुमार ने आगे सोचा यदिस लोग में सरी पीड़ा सेहना धर्म है तो निश्चित ही सरीर के सुख को अधर्म कहना चाहिए उन्हें लगा यह सरीर तो मन के अधीन है मन के अनुसार ही यह कर्मों में प्रवर्त है और उनसे निवरत होता है अतहर मन का दमन करना ही उचित होगा इस तरहे विचार करते करते साम हो गई फिर धीरे धीरे उन्होंने उस वन में प्रवेश किया जहां यग्य का धुवां फैला हुआ था अगनी होत्र की पूर्णा होती दी जा रही थी रिशीगर एकत्रित थे उनके मंत्रों के स्वरों से देव मंदर गूज रहा था और सारा वातावरन हवन की सुगंध से किन्तु उन्हें इन तपुविद्यों से संतोस नहीं मिला अतहें एक दिन उन्होंने इस तपुवन को छोड़ देने का निश्य किया कुछी दिनों में राजकुमार सिधार्थ के रूप, व्यवार और विचारों से उस तपो भुमी के सभी निवासी ऐसे प्रभावित हो गए थे कि जब वे आश्रम से जाने लगे तो सभी उनके पीछे-पीछे चलने लगे जब सिधार्थ ने देखा कि सभी आश्रम वासी उनके पीछे-पीछे चले आ रहे हैं तो वे रुके और एक सुन्दर व्रक्ष के नीचे बैट गए सारे आश्रम वासी उन्हें गेर कर खड़े हो गए उनमें से एक व्रद सादू ने बड़े आदर के साथ उनसे कहा हे तात आपके आने से ये आश्रम भरा भरा सा लगने लगा था और जब अब आपके जाने से ये सूना सूना सा होता जा रहा है इसे लिए आप इसे न छूड़े या निकट ही ब्रह्म रिशियों, राज रिशियों और देव रिशियों द्वारा सेवित हिमाल्य है, चारों और पवित्र तीर्थिस्थान है, कि आपने इस आस्रम में किसी को नकारा ये संकुचित विचार वाला देखा है, किसी को अपवित्र देखा है, जिसके कारण आप यहां रहना नहीं चाहते। आपको जब तक अछह लगे, तब तक आप यहीं रहे, यह तपश्वी अपनी तपश्या में आपको सहायक बनाना चाहते हैं। आपके यहां रहने से इन सब का अभुद्य होगा। उस व्रद्ध तपश्वी के विन्य वच्णों को सुनकर राजकुमार ने कहा है तपुधन आप सबने मेरे प्रती ऐसे भाव व्यक्त करके मुझे जो इसने और आदर दिया है उससे में अभीबूसा हो गया हूँ। इसलिए मैं इस तपोवन को छोड़ना चाहता हूँ। यहां के प्रती मेरे मन में न आरुची है और नहीं मैंने यहां कोई आपकार दुराचार देखा है। आप महरसी सद्रश हैं। पूर्वयुक के अनुरूप धर्म में प्रतिष्ठित हैं। परंतु इसमें मेरी कोई तब ही उनके बीट से एक भस्म लगाए तपश्वी बोला हे प्राग्य आपका निश्चे सच्मुच ही प्रसंसनिय हैं। आपने युवावस्था में ही जन्मगत दोसों को देख लिया है। इसलिए आपनी स्वर्ग का नहीं अपितू अपुवर्ग मोक्ष का मार्ग चु आप उनसे तत्व ज्यान सुनिए और यदि आपको रुचिकर लगे तो स्विकार कीजिए। परंतु आपको देखकर मुझे लग रहा है कि आप में जो अगाद गंभीरता है जो तेज है तथा जो लक्षण है उनके कारण आप स्वेम उस पद को प्राप्त करेंगे जो पह आपको देखकुमार आश्रम से बाहर निकल आए और आश्रम वासी धीरे धीरे लोट गए अब है आगे अंतपुर विलाप अपने स्वामी के तपोवन जाने के बाद अस्व रक्षक छंदक धीरे धीरे अपने घोडे के साथ कपिल वस्तु की ओर जाने लगा स्वामी के व यानि कि वह इतना दुखी था यदिपी घोडा कंतर चल रहा था पूर्ववत अलंकर भी था यानि कि पहले की तरह उस पर अलंकार भी थे फिर भी सोक भाग के कारण वह अत्यंत मलिन और निस्तेज लग रहा था जब से उसके स्वामी तपोवन गए हैं तब से घोडे में नगास खाई है ना ही पानी पिया है इस तरह धीरे धीरे दोनों ने कपिल वस्तू में प्रवेश किया यानि कि दोनों ने बहुत ही दुख के साथ कपिल वस्तू नगरी में प्रवेश किया कपिल वस्तु के वन उपवन जला से आदी सबकुछ कुमार के विरह में अरणिय के समान दिख रहे थे राजकुमार के बिना दोनों के लोटने पर नगरवाशियों ने वैसे ही आसु बहाए जैसे प्राचीन काल में राम के बिना उनके रत को देख कर अयुद्यवाशियों ने आसु बहाए थे लोगों का उन पर खीज आ रही थी और वे कह रहे थे पूरे नगर और राष्ट को आनंद देने वाले कुमार को तुम कहां छोड़ाए हो यानि कि लोग जो उस नगरी में रहते थे बहुत ही गुस्सा कर रहे थे बेचारा चंदक सबसे यही कहता कि मैंने कुमार को नहीं छोड़ा वरन वे ही मुझे निर्जिन में रोता हुआ छोड़ कर चले गए चंदक की बाते सुनकर नागरिक कहते तुमने उन्हें किस वन में छोड़ा है हम सब वहीं जाएंगे क्योंकि उनके बिना यह नगर तो वन के समान हो गया है नगर की जो इस्त्रियां अपने घरों के जहरों को से जहाक रही थी वे राजकुमार के बिना घोड़ों को देख कर रोने लगी असरुपून नेत्रों के साथ कंतक ने जब राजमहल में प्रवेश किया तो आठ स्वर में हिन हिना कर उसने अपना दुख प्रकट किया उसकी हिन हिना हट सुनकर राजमहल के सभी पक्षी और घोड़े आठनाद करने लगे इस कोला हल को सुनकर लोगों को लगा जैसे राजकुमार लोट आए हैं वे जिस इस्थिती में थे उसी इस्थिती में बाहर आ गए परंतु जब उन्हें ग्यात हुआ कि राजकुमार नहीं आए हैं तो सभी दुखी हो गए और रोने लगे रानी गौतमी बिलक बिलक कर रोने लगी अंतपुर की अनेक स्थियां सोक के कारण चेंता सुन्य हो गई यह सब कुछ देख और सुनकर यह सोधरा सोक और कुरोध से भरकर छंदक से बोली रे छंदक रात को मुझे विवस सोती छोड़ कर तुम मेरे मनुरत को कहां छोड़ाए हो अरे निर्देई अब तुम क्यो रो रहे हो तुम हमारे हितेसी हो और तुम ही ने इस कुल का नास कर दिया अरे यह कंथक अब क्यो हिन हिना रहा है रात के अंधेरे में जब यह कुमार को ले कर गया था तब क्या यह गुंगा हो रहा था यह सुधरा के वचन सुनकर छंदक और भी रोने लगा फिर जैसे तैसे अपने आपको संभाल कर बोला हे देवी आप कंतर की निंदा ना करें और नहीं मुझे दोस्त ने क्योंकि हम उस रात विवस थे राजा के आदेश को जानते हुए भी मैं किसी देवी प्रेर्णा से घोड़ा ले आयो और बिना थके रात पर उनके पीछे चलता रहा घोड़े के चलने पर भी उसके खुरों से किसी तरह की ध्वनी नहीं हुई राजभवन और नगर के सभी द्वार अपने आप खुल गए और सभी प्रहरी सो गए इस सब को कोई देवी विधान ही मानना चाहिए तभी तो राजकुमार ने अपन मुकुट उतार फैका और कासाय वस्त्र धारन कर लिए हे देवी इस सब के पीछे ना मेरी एक्षाती ना घोड़े की लगता है यह सब कुस देवी प्रेणा से ही हुआ है छंदक के मुक से कुमार के जाने की यह अदबुत कथा सुनकर अंतपुर की सभी इस्त्रियां विश कि मैं ही अभागिन हूँ तभी तो वे मुझे छोड़ कर गए है मेरी ना स्वर्ग प्राप्ति की इच्छा है ना कोई और मैं तो बस यही चाहती हूँ कि वे मुझे इस लोक में या परलोक में किसी प्रकार भूले नहीं हाए उस मनस्वी का रूप ही सुकुमार था उसका ह प्रद्य अवश्य ही पत्थर या लोहे का बना है तभी तो फट नहीं रहा इस तरह विलाप करते करते ये सोदरा मूर्चित हो गई और अंतपुर की अन्य इस्त्रियां भी बिलख बिलख कर रोने लगी पुत्र को प्राप्त करने के लिए राजा सुदोदन देव मंदिर म हवन आदी अनुष्ठान कर रहे थे परमतु जब उन्होंने सुना कि छंदक और कंथक लोट आए हैं और कुमार ने सन्यास ग्रहन कर लिया है तो वे व्याकुल होकर प्रित्वी पर गिर पड़े राजा सुदोदन दोरो कर कहने लगे मुझे आज दसरत से इर्षा हो रही ह जो अपने पुत्र राम की वन जाने पर ततकाल स्वर्ग चले गए है भद्र मुझे वै आस्रम बताओ जहां मुझे जलांजली देने वाले मेरे पुत्र को तुम छोड़ाए हो इस तरहे राजा पुत्र के वियोग के कारण अपना धेरिये खो गठे जैसे राम के वियोग म दसरत रोते रोतने चेतना सूर्ने हो गए थे वेसे ही चेतना सूर्ने होकर धर्ती पर गिर पड़े राजा को इस प्रकार व्याकुल देखकर राजा के सास्तरग्य पुरोहित और गुडवान मंत्रीगण का उनका उपचार करने लगे उन्होंने राजा को समझाया और कहा ह नर्वीर आप सोक छोड़िए धेरिये धारन कीजिए आप असित्मुनी की भविश्यवानी याद कीजिए उन्होंने कहा था कि इस कुमार को न स्वर्ग रोक सकता है न चक्रवर्ती राज्य है फिर भी हमें प्रैत्न करना चाहिए आप आग्या दीजिए आप कहें तो हम वहा पक्षी की तरह अपने पुत्र के लिए मेरा हिरद्य छटपटा रहा है आप लोग सीग्र जाईए और मेरे पुत्र को ले आईए राजा की आग्या प्राप्तकर राजपुरोहित और मंत्री गण राजकुमार की खोज में सीग्र ही नगर से निकल पड़े कुमार की खोज अब वे लोग कुमार को खोजने के लिए चल देते हैं राजा सुद्दोदन की आग्या पाकर राजपुरोहित और राजमंत्री दोनों सीग्र उस वनकी ओर चलने लगे जहां छंदक और कत्थक राजकुमार सिधार्थ को छोड़ाए थे उस समय बाद वे भागर्व आश्रम के पास पहुंचे उन्होंने अपना राजशी वे स्त्याग दिया और सामान्य नागरिक के रूप में आश्रम में प्रवेश किया अंदर जाकर उन्होंने आचारिये की अभ्यर्थना की और अपने आने का प्रियोजन बताया राजपुरोहित और राजमंत्री की बाते सुनकर आचारे भागर्व ने कहा राजकुमार यहां आये थे वे युवा कवश्य हैं परन्तु अभोध नहीं हैं वे यहां कुछ समय रहे थे परन्तु बाद में मोक्ष की खोज में अराड मुनी के आश्रम चले गए हैं आचारे की बाते सुनकर राजपुरोहित और मंत्री ने उनसे आग्या ली और वे पुन्ह राजकुमार की खोज में आगे निकल गए रास्ते में उन्होंने एक व्रक्ष के नीचे कुमार को बैठे देखा लगता था कि कुमार ने कई दिनों से इसनार नहीं किया है फिर भ की दोनों कुमार को मनाने वहां गए पुरोहित और मंत्री ने कुमार की और कुमार ने पुरोहित और मंत्री की अभयर्थना की दोनों कुमार की आग्या प्राप्त करके उनके पास बैठ गए व्रक्ष के नीचे बैठे कुमार को पुरोहित ने समझाया है कुमार आपके व की आगनी जल रहा हूं इसलिए मेरे प्राणों की रक्षा के लिए आपको घर लोट आना चाहिए जैसे वायू मेग को उड़ा देता है सूरे जल को सुखा देता है और अगनी घास को जला देती है वैसे ही सोक मुझे जला रहा है अते आप घर लोट चलिए और राजसुक भो है पुरोहित ने आगे कहा देखिए धर्म के लिए वन जाना अनिवार्य नहीं है सभी प्रकार के सुख भोगते हुए भी अनेक ग्रहस्त राजाओं ने मोक्ष प्राप्त किया है दुरुव के अनुज बली और वज्रबाहु विदेह राज जनक और राम ऐसे ही राजा थे इसलिए आप भी इनी की तरह ज्यान और राजलक्षमी दोनों का सुख एक साथ भोगिए मेरी तो यही एक्षा है कि मैं आपको राजहभी से करूं और स्वेम सहस वन को चला जाओं है कुमार राजा के अस्रु सक्ति वच्णों को सुनकर आपको राजा के इसने को मान देना चाहिए जैसे भ्रग पुत्र परशुराम ने दसरत पुत्र राम ने तथा गंगा पुत्र भीस्म पितामहे ने अपने पिता की आज्या मानी थी वैसे ही आपको भी अपने पिता की आज्या माननी चाहिए आपको पोशन करने वाली माता अभी जीवित हैं पर वे उसी तरह निरंतर करंदन करती रहती हैं जैसे अपने बचछडे के नरहने पर गायर रोती रहती है हंस से वियुक्त हंसनी की तरह व्याकुल अपनी पत्नी को आप सनात कीजिए अपने अबोध पुत्र को अपना प्यार दीजिए नगर तथा अंतुपुर के सभी लोग सोका कुल हैं अपने दर्शन से उनका सोग दूर कुईजिए राजपुरोहित के इन वचनों को सुनकर पुमार सिधार्प ने सविने उत्तर दिया हे तात मैं पुत्र के प्रती पिता के प्रेम को जानता हूँ और मैं यह भी जानता हूँ कि राजा का मेरे प्रती विशेश प्रेम है यह जानते हुए भी जरा व्यादी और म्रत्यू से डर कर ही मैंने लाचारी में सोजनों को छोड़ा है सन्योग के बाद वियोग अवश्यम भावी है इसलिए मैं इसने ही पिता को अभी छोड़ रहा हूँ अन्य था अपने प्रिये स्वजनों को कौन नहीं देखना चाहेगा मेरे कारण राजा को सोख हुआ यह मुझे अच्छा नहीं लगा परंतु मिलन सपन के समान होता है और वियोग के दिन सास्वत है इसमें संताप का कोई कारण नहीं है संताप तो अग्यान के कारण ही होता है कुमार ने आगे कहा मनुष्य पूर्वजन्म के स्वजनों को छोड़ कर यहां आता है और फिर यहां सोजनों को छोड़ कर चला जाता है जब गर्ब से लेकर सभी अवस्थाओं तक मृत्यू सामने खड़ी है तो मोक्स के लिए किसी काल विसेश की क्या प्रतिक्षा राजा मेरे लिए राजे छोड़ना जाते हैं यह उनकी उदारता है किन्तु मेरे लिए यह अपथ्य के समान आगरा है धर्म की खोज में मैं वन में आया हूँ मेरे लिए अब अपनी प्रतिग्या को तोड़ कर घर लोटना उचित नहीं होगा मैं अब घर और बंधों के बंधन में नहीं पढ़ना चाहता राजकुमार की बातों को सुनकर राजवंत्री ने भी उन्हें समझाया उन्होंने कहा हे कुमार धर्म में आपकी निष्टा अनुचित नहीं है परन्तु व्रद पिता को दुख देकर धर्म का पालन भी उप्युक्त नहीं है आप प्रतिक्ष सुख को छोड़कर अदरष्ट लक्षे के लिए वन में चले आएं है उसमें कोई बुद्धिमानी नहीं है कुछ लोग पूरुजन को ही नहीं मानते ऐसी इस्तिती में प्रतिक्ष प्राप्त लक्षमी का उपभोग करना ही उचित है सास्त्रों का विधान है कि संतान उत्पत्ती द्वारा पित्र रिन वेदों के अध्यन द्वारा रिशी रिन और यग्यों के द्वारा देवरन से मुक्त होना ही मोक्ष है इसलिए है सौमें यदि आपकी रुची मोक्ष में हैं तो सास्त अनुसार आचरण कीजिए इससे आपको मोक्ष भी मिलेगा और पिता का सोग भी नष्ठ हो जाएगा आपको तपोवन से घर लोटने में किसी प्रकार का संकोच नहीं करना चाहिए क्योंकि पहले भी अपनी प्रजा के अनुरोद पर राजा अंबरिस वन से घर लोटाए थे इसी प्रकार राम और साल्व देश के राजा द्रुम भी वन से घर लोटाए थे अतहर धर्म के लिए वन से घर लोटने में किसी प्रकार का दोस नहीं है राजमंत्री के तरकों को सुनकर राजकुमार ने कहा मैं इस विशय में दूसरों की बातों पर विश्वास नहीं करता तपश्या और सांती से जो तत्वग्यान मुझे होगा मैं उसे ही स्विकार करूंगा राम जैसे पहले के राजाओं के जो उधारन आपने दिये हैं वे मेरे लिए प्रमार नहीं है इसलिए यदि सूर्य प्रत्वी पर गिर पड़े हिमाले चलाइमान हो जाए तो अभी में बिना तत्वग्यान प्राप्त किये घर नहीं लोड़ सकता मैं जलती हुई आग में प्रवेश कर सकता हूँ पर ऐसफल होकर घर में प्रवेश नहीं कर सकता इस प्रकार अपनी बातें इस पस्ट रूप से कहकर राजकुमार वहां से उठकर आगे चले गए राजपुरोहित और राजमंत्री राजकुमार के दर्णिश्चक को सुन कर बहुत दुखी हुए कुस समय तक वे कुमार के पीछे पीछे चले फिर निरास होकर नगर की ओर लोटने लगे उन्होंने राजकुमार की गतिविदी के बारे में सूचना देने के लिए कुछ गुप्त चरों को नियुक्त किया राजा से अब क्या कहेंगे कैसे उन्हीं समझाएंगे यही सोस्ते सोस्ते वे कपिल वस्तु की ओर चलने लगे अब उनकी आगे बिंबसार से भेट होती है राजपुरो ही तो राजमंत्री को छोड़ कर राजक तब तो कुंडो से युक्त इस नगर में उन्होंने वैसे ही प्रवेस किया जैसे की स्वर्ग में स्वैम्भू ब्रह्मा ने प्रवेस किया था सिव के समान द्रडवरती राजकुमार के गामभीरिय तता तेज के कारण नगर के लोग उन्हें विस्मय से निहारते रहे उनका ऐसा प्रवाव था कि जो लोग जा रहे थे वे रुख गए जो रुके हुए थे वे उनके पीछे पीछे चलने लगे जो जल्दी जल्दी जा रहे थे वे धीरे धीरे चलने लगे और जो बैठे थे वे खड़े हो गए किसी ने आगे बढ़कर अपने हातों से उनकी पूजा की, किसी ने सिर जुका कर उन्हें प्रणाम किया और किसी ने मधुर सब्दों में उनका अभिनंदन किया उनको देखकर जो लो सुसजित थे, विचित्र वेस भूसा धारन किये हुए थे वे लजित हो गए और जो वाचाग थे, वे मौन हो गए उनकी भुकटी, ललाट, मुखनेत्र, सरीर, हाट, पैर, चलने की गती जो भी जिसने देखी, वह वही देखता रह गया उस प्रत्यक्ष धर्म की मूर्ती के सामने सबी ठगे से रह गए मगत के राजा बिमिसार ने जब अपने महल से उन्हें और उनके पीछे पीछे चलने वाली भीर को देखा तो उन्होंने इसका कारण पूछा राज कर्मचारियों ने राजा को बताया कि वह साक्के राजपुत्र परिवार्जक सिधार्थ है इनके विशे में ब्रामणों ने यह भविश्यवानी की थी कि यह या तो परमज्यान को प्राप्त करेंगे या चक्रवर्थी समराठ होंगे यह सुनकर राजा ने अपने अनुचरों को आग्या दी जाओ और पता लगाओ वह कहां जा रहा है राजा की आग्या के अनुसार राजकर्मचारी राजमहर से बाहर आए और परिवार्जक वेजधारी सिधार्थ के पीछे पीछे चलने लगे उन्होंने देखा कि परिवार्जक की दृष्टी स्थिर है वाणी मौन है गती नियंद्रित है वे भिक्षा मांग रहे हैं बिक्षा में जो कुछ मिलता है वे उसे ही स्विकार करते हुए आगे बढ़ रहे हैं बिक्षा में मिले अनु को लेकर वे परवत पर गए एक आंत निर्जर के पास बैठकर उन्होंने भोजन किया और फिर वे पांडव परवत पर जाकर बैठ गए कासाय वेसदारी सिधार परवत पर वैसे ही सुसोबित हो रहे थे जैसे की उद्याचल पर बाल सूर्य प्रकट हो गया हो राज कर्मचारियों ने यह सब देखकर राजा बिम्बिसार को सूचित किया बिम्बिसार ने अपने साथ कुछ अनुचरों को लिया और वे स्वेम बोधिसत्व एनकी सिधार्थ से मिलने के लिए चल पड़े वहाँ पहुचने पर राजा बिम्बिसार ने देखा कि बोधिसत्व परियंक आसन में सांत भाव से बैठे ऐसे लग रहे हैं जैसे कि बादलों की ओड से चंद्रमा चमक रहा हो राजा धीरे धीरे उनके निकट गए और कुसल छेम पूछी कुमार ने भी यतोचित उत्तर दिया फिर राजा आज्या प्राप्त कर एक सिला खंड पर बैठ गए और उनसे वारतलाप करने लगे राजा बिम्बिसार ने उनसे कहा हे कुमार आपके कुल से हमारा पुराना प्रेम संबंध है हे मित्र मेरी बात सुनिए आपका सूर्यवंस महान है और आपकी अवस्ता अभी नई है फिर क्यों आपकी बुद्धी सुभाविक क्रम तोड़ कर राज्य में न रम कर भिक्षा व्रती में रमी है आपका सरीर तो अभी लाल चंदन के लेप के योग्य है कासाय वस्तर धारन कर ले नायक नहीं है अभी आद के हाथ प्रजा पालन के योग्य है बिक्षा मांगने योग्य नहीं है हे सौम में यदि आप इसने वस अपने पिता का राज्य पराकर्म से प्राप्त करना नहीं चाहते पिता के बाद राज्य प्राप्ति तक प्रतिक्षा नहीं कर सकते तो आप मेरा आधा राज्य ले लीजिए और भोगिए आप मेरे साथ मेत्री कीजिए यदि आपको अपने कुल के अभिमान के कारण मुझ पर विश्वास नहीं है तो मेरी प्रबल सेना की सायता से स प्रिवर्ग धर्म अर्थ काम का सेवन कर अपना जन्म सफल कीजिए आप धनुस चढ़ाने लायक अपनी भुजाओं को इस प्रकार व्यर्थ न कीजिए ये मानधाता के समान तीनों लोकों को जीतने में सक्षम है फिर प्रत्वी की तो बात ही क्या निश्य ही यह सब कुछ में इसने वस ही आपसे कह रहा हूं नैस्वरिय के राग से और ना अभिमान से आपको भिक्षु वेस में देखकर मुझे दया आती है और रोना भी आता है जब तक बुढ़ापा आपके रूप को नहीं मिटा देता तक तक विश्यों को भोगिये हे धर्म प्रिये समय अनु विचलित नहीं हुआ इसलिए हे राजन मित्रता और सज्जनता के कारण मैं आपको उत्तर तो नहीं दे सकता परंतु अनुन्य अवश्य करना चाहता हूँ मैं तो जरा और म्रत्यू के भह से ही मोक्ष की एक्षा से धर्म की सरण में आया हूँ इसलिए मैंने काम को त्यागा है और उसी के साथ अपने बंधों को भी छोड़ा है मैं सापों से वजरपात से या प्रचंड अगनी से भी उतना नहीं डरता जितना मैं विश्यों से डरता हूँ काम अनित्य है वह ज्यान रूपी धन का चोर है वह मोव पास में बांधता है जैसे पवन प्रेरित अगनी इंधन से त्रप्ट नहीं होती वैसे ही विशेत्रसित व्यक्ति कभी विशे भोगों से त्रप्ट नहीं होता जैसे अनन्त नदियों के गिरने से भी समूंदृ की तरप्ती नहीं होती वैसे ही काम के भोग से मनुषे को कभी तरप्ती नहीं मिलती देखिए देवो द्वारा स्वन की वर्षा किये जाने पर सभी द्वीपों को जीतने के बाद और इंद्र का आधा आसन प्राप्त करने के बाद भी मांधता को तृत्ती नहीं मिली विश्यों का चिंतन भी अमंगल है इसलिए सज्जन काम का प्याग करते हैं यह जानकर भी इस काम के विश्च को कौन ग्रहन करेगा आप जानते हैं कि संगीत की आसक्ती से हिरन मरते हैं रूप की आसक्ती से पतंगे जलपाते हैं और मास के लोग से मचलियां प्राण देती हैं आसक्ती का परिणाम ही विपत्ती है इसलिए मैं मानता हूँ कि इस से दूर रहना ही बुद्धी मानी है मैं जानता हूँ ना राजा सदा हस्ता रहता है और ना दास सदा संतप्त रहता है मेरे लिए राजा और दास दोनों ही बरावर है संपूर प्रत्वी को जीत कर भी समराथ अपने निवास के लिए एक ही पुर्चुनता है राजा भी एक जोड़ा वस्र पहनता है और एक ही सया पर सोता है सेश सबकुस्तो मातर दिखावा है, मद है संतोस हो जाने पर मनुस्य को ये सारा संसार निरथक लगने लगता है इसलिए मैं जान बूझ कर कल्यान के मार्ग पर प्रवर्थ हुआ हूँ आप मित्र होने के नाते काम ना कीजिए कि मैं अपनी प्रतिग्या पूरी करूँ मैं ने तो क्रोध से बनाया हूँ और ने पराजित होकर या किसी फल विसेज की इक्षा से आया हूँ इसलिए मैं आपकी बात नहीं मान पा रहा हूँ मैं तो संसाय रूपी वान से धायता होकर सांती पाने की इक्षा से निकला हूँ मुझे तो स्वर्ग का भी राजिन ही चाहिए इस प्रत्वी के राज्य की तो बात ही क्या है राजन आपने कहा था कि त्रिवर्ग का संपून रूप से सेवन करना ही परमधर्म है आपकी यह बात मुझे अनर्थ कारी लगती है क्योंकि त्रिवर्ग नासवान है और संतोस प्रत्वी नहीं है मैं तो परमधर्म से उसे मानता हूँ जिसमें न जरा है न भय है न रोग है न जन्म है न अम्रत्यू है न व्यादी है और जिसके पाने के बाद कुछ भी करनिय नहीं रहता यमराज सभी को किसी भी अवस्था में बलात खीच लेता है इसलिए कल्यान के लिए व्रधा अवस्था की प्रतिक्षा करना उचित नहीं है हे राजन अब मुझे ठगा नहीं जा सकता है मैं वह सुख भी नहीं चाहता जो दूसरों को दुख दे कर प्राप्त किया जाता है मैं यहां आया था और अब मोक्षवादी अराडगुनी से मिलने जा रहा हूँ आपका कल्यान हो आप मुझे कठोर सत्य कहने के लिए छमा करें हे राजन आप इंद्र के समान रक्षा करें सूरे के समान रक्षा करें आप अपने गुणों से कल्यान की रक्षा करें पृत्वी की रक्षा करें, आयू की रक्षा करें, सत्कुत्रों की रक्षा करें, धर्म की रक्षा करें और अपनी रक्षा करें कुमार भिक्षु के ये आसिर विचिन सुनकर मगदराज ने बड़े अनुन्य के साथ हाथ जोड़े और कहा आप अपना अभिष्ट प्राप्त करें करतार्थ हों और समय आने पर मेरे उपर भी अनुग्रह करें अच्छा ऐसा ही हो कहकर सिधार्थ वहां से वैस्वंतर आश्रम की ओर चल दिये मगद राज भी सिधार्थ के परिराजक रूप से विश्मित होकर अनुचरों के साथ राजग्रह की और लौट गए तो ये था आपके वुद्ध चरित का चैप्टर टू I hope आपको ये अच्छे से समझ आया होगा तो आपको इस से कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट वोक्स में कमेंट करके बता सकते हैं तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस चैप्टर के कोशन आंसर के साथ If you like this video, please like and share and if you are new on this channel, please subscribe the channel, thank you